असलाम वालेकुम डियर सिस्टर तो आज हम बनाएंगे फोन का केस उसके लिए हमें इस टाइप का केस चाहिए जिस पर साइड में बॉर्डर सो और अब हम इसको हटा देंगे और अब हम बनाने के स्टार्ट करते हैं अपना फोन केस अब आपको रेजन और हाडनर को मिक्स कर लेना है जिस तरह से हमने बताया हुआ है और इसको इस्परिट कर देंगे अगर आपके फोन केस पर साइड में बॉर्डर नहीं हुआ तो आपका रेजन पहल जाएगा साइडों से निकलने लगेगा इसलिए आपका फोन केस पर इस तरह का बॉर्डर होना जरूरी है दैन उस पर आप रेजन दालोगे तो वो पहलेगा नहीं साइड से रुकर इस परिट करने के बाद अब हम इस पर डालेंगे स्पार्कल स्पार्कल को हमने रेजन में एड़ कर लिया था और इसको भी इस पर लगा देंगे जहां जहां हमेल इसको डालना है जैसे आप लोग सब कुछ बनाते हो उसी तरह से आपको ये भी बनाना है बहुत सिंपल रहा है और इसमें कोई सब भी कलर एड़ कर दिया नग मूती जो भी बीट्स बगएरा आते हैं वो सब लगाना वो सब यह आप लगा सकते हो और अब मैं एड़ करूंगी तुछ आफ में ब्लैक कलर यह मैंने ब्लैक पिग्मेंट दाल की इसमें थोड़ा सा माई का एड़ कर दिया था जिससे इस तरह का इफेक्ट बन रहा है इसका अ looks Mike और आपको अरांब ऑराम से लगाना वो अधरवाइस आप इस तरह से बी डाल सकते हो शेकर ओ ऐसे लगना असे लगाने में तो बहुत दें लगेगी तो हम इस तरह से डाल देंगे शेकर सो और एड कर देंगे अच्छ ते स्पृट कर देंगे और इसके बाद हम और थोड़ा सा स्पार्कल से डालेंगे और स्पार्कल्स हमने एड कर दिया जहां जहांजां हमें खाली हो लग रहाँ है कि आप डेकुरेट करना इस तरह का फोन केस लेने के बाद आपको जहां भी बॉडर वाला फोन केस मिलें यह वाला फोन केस मैंने एट्टी रूपी सका लिया था आपको भी तरह प्रुपीज में जैसा दोगंदार होगा वैसे उतना रेट में फोन केस देगा अब यह हमारा ब्राय हो गया और ये इस तरह से बन चुका है अलाख माम एक उसके से युधे मैं नाम लिखंगे Oke में पर्मेन गर होता है और अब हम सका करे देखे से इस तो कि अक्षे से इस तरह से आएगा ये मिंड में लगाना होता है आपको कि कि इस साइट पे आपको प्लीन वाली साइट को फैविक ख्यूइक लगाना है और इसको रख देना है और दूसरी वाली साइट से आपको पेपर अठाना है जहां पे फाम है इसको हटा देंगे और ये वाली साइड हम अपने फोन पर लगादेंगे और ये हमारा फोन केस रेडी हो गया, सिंपल सा और अब हम अपने बनाय हुए फोन केस को अपने फोन पर लगाएंगे तो इस तरह से ये दिखेगा तो आप भी इस तरह से बना सकते हैं प्यारा सफोन के बहुत इजी तरह से